Hello guys, welcome back to our channel Iconic English. आज हम बात करने वाले हैं विस्तास के chapter on the face of it के बारे में, जो कि class 12 का एक चैप्टर है। इसे लिखा है सुजैन हिल ने और इसमें जो है पॉइंट ऑफ व्यू चेंज करने की, अ, जो भी स्टेप्स हैं, प्रोसीजर है, वो दिखाया गया है। एक इसमें कैरेक्टर्स मैं बता देती हूँ आपको। इसमें एक कैरेक्टर है, एक छोटा बच्चा है डेरी, जिसका पूरा नाम है डेरेक, ठीक है, उसको डेरी बोला गया है। इसका हाफ फेस जो है वो बर्न्ड है एसिड से, ठीक है, इसका आधा फेस जो है वो जला हुआ है एसिड से। इसके बाद एक बूढ़े से व्यक्ति हैं मिस्टर लैम्ब, ठीक है, ये इनका जो एक लेग है, एक पैर है, वो टिन का है। ये आर्मी में थे और इनका एक वॉर के टाइम पे बम से उड़ गया था इनका एक पैर, तो इन्होंने अपनी टिन की पैर लगवा ली, ठीक है। अब इन दोनों का जो, अ, दुनिया को, लाइफ को देखने का नज़रिया है वो बहुत ही ज़्यादा अलग है, ठीक है। इस वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना क्योंकि मैं इसमें इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बताने वाली हूँ जो कि आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं, राइट। तो शुरू करते हैं गाइस। तो मैंने जैसे बताया कि इन दोनों का जो नज़रिया है वो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है, लाइफ को देखने का, चीज़ों को देखने का और सोचने का। ये जो है मिस्टर लैम्ब, ये बहुत ही पॉजिटिव और ऑप्टिमिस्टिक काइंड ऑफ पर्सन है और ये जो डेरेक है ये बहुत ही ज़्यादा पेसिमिस्ट है, यानी कि ये बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव सोचता है। इसे हर चीज़, अ, गलत लगती है, इसे लोग पसंद नहीं है, ये लोगों को देखता है तो इसे लगता है कि ये लोग इसका मजाक उड़ाएंगे, मुझे देखेंगे तो हंसेंगे। तो ये लोगों से ना दूर रहता है, भागता है ये लोगों से और अकेला रहना ज़्यादा पसंद करता है। और जो मिस्टर लैम हैं वो बिल्कुल ऑपोजिट हैं। वो चाहते हैं, वो वैसे तो अकेले ही रहते हैं अपने घर में, इनका एक बहुत बड़ा गार्डन है, इनका जो गेट है वो हमेशा खुला रहता है ताकि जो बाहर के लोग हैं वो अंदर आ सकें, बैठें, बात करें। इनके गार्डन में बहुत सारे एप्पल के ट्रीज़ हैं और ये गार्डनिंग में भी अपना टाइम जो स्पेंड करते हैं। तो ये अपना जो गेट है वो हमेशा खुला रखते थे कि जो भी चाहे वो अंदर आ सकता है, बैठ सकता है, टाइम स्पेंड कर सकता है मेरे साथ। तो ये जो है ये लोगों से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं।
अब गाइज किस तरह से ये दोनों मिलते हैं और मिल के मिस्टर लैम्ब इसका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो चेंज करने की कोशिश करते हैं और काफ़ी हद तक चेंज कर देते हैं, ये इस पूरी स्टोरी में बताया गया है। तो गाइज स्टोरी शुरू होती है कि जो डेरी होता है वो मिस्टर लैम्ब के घर के बाहर से गुज़र रहा होता है और उसको नहीं पता होता है किसका घर है किसका क्या है। वहाँ पे एक वॉल होती है, वॉल के ऊपर उसे बहुत अच्छे अच्छे क्रैब एप्पल्स दिखते हैं। क्रैब एप्पल्स यानी कि वाइल्ड एप्पल्स। तो उसको वो बहुत ही अच्छे अच्छे क्रैब एप्पल्स दिखते हैं। तो उनको तोड़ने के लिए वो जो है वो दीवार पे चढ़ जाता है और दीवार से जैसे ही कूदता है उसे वहाँ पे एक बुज़ुर्ग से व्यक्ति दिखते हैं जो कि होते हैं मिस्टर लैम्ब। तो ये जो है इसको तो लोग पसंद नहीं है, इसे लगता है कि भाई मुझे कोई भी देखेगा तो वो डर जाएगा और मेरा मजाक उड़ाएगा। तो वो क्या करता है कि वो बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता है और डर जाता है कि इसको कहीं ये ना लगे कि मैं चोरी कर रहा हूँ। तो ये बोलता है कि कि मैं जो हूँ यहाँ पे चोरी करने नहीं आया था और मैं सिर्फ एप्पल्स लेने आया था, ये वो करके वो डरा हुआ होता है। तो उसको कंफर्ट करने के लिए वो बोलता है कि कोई बात नहीं, तुम गेट से भी आ सकते थे, मेरा गेट हमेशा खुला रहता है। और एप्पल्स भी उसको देता है वो मिस्टर लैम्ब। इसके बाद वो उसको बिठाता है और बात करने की कोशिश करता है। तो स्टिल डेरी जो है वो बहुत ज़्यादा बोलता है कि आप मुझे देख के डरे नहीं और ये वो, मुझे तो लोग पसंद नहीं करते और मुझे देख के लोग डर जाते हैं, मेरा जो फेस है वो एसिड से जल गया था। तो वो जस्टिफाई कर रहा होता है अपने फेस को। इतने में मिस्टर लैम्ब टॉपिक चेंज करने के लिए बोलते हैं कि देखो वो एप्पल्स हैं, चलो इनको तोड़ते हैं और इससे हम जेली बनाएंगे। इसके बाद वो कहता है कि नहीं नहीं, आप इसी टॉपिक पे बात करिए और मैं इस टॉपिक पे बात करना चाहता हूँ। मेरा फेस ऐसे जल गया था, आप ये मत सोचना कि आग में जल गया था, मेरे ऊपर एसिड गिर गया था और तब से ही मेरा फेस जो है ऐसा है, मुझे कोई प्यार नहीं करता। इवन मेरी मदर जो है वो भी मुझे उसी गाल पे प्यार करती हैं जो गाल सही है, तो कोई मुझे क्या ही प्यार करेगा। अब जो मिस्टर लैम्ब हैं वो बहुत ही ज़्यादा उसको कन्विंस करने की कोशिश करते हैं कि ऐसा नहीं है, तुम देखो, तुम ये भी तो देखो कि तुम्हारे पास दो हाथ हैं, दो पैर हैं, तुम अच्छे से चल फिर सकते हो। मुझे देखो, मेरे पास तो एक टिन की लेग है, बट फिर भी मैं लोगों से बात करता हूँ। ऐसा तो नहीं है ना कि मैं लोगों के छुप के बैठ जाऊँगा और डर जाऊँगा।
तो उसने कहा डेरी ने कि नहीं, आपका जो पैर है ठीक है, टिन का है, बट एटलीस्ट आप उसे छुपा सकते हो, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि कोई उसे देखे ही। और अब तो आप बुज़ुर्ग हो चुके हो, पर मैं तो अभी यंग हूँ, मुझे तो अपनी पूरी लाइफ स्पेंड करनी है। सपोज़ मैं कॉलेज में जाऊँगा और ये वो, मुझे कौन प्यार करेगा और मुझे कौन मेरा दोस्त बनेगा। लोग मुझसे नफ़रत करते हैं। इवन मैंने एक बार सुना भी था, दो औरतें मार्केट में मुझे देख के हंस रही थी और कह रही थी कि ये कितना ज़्यादा मॉन्स्ट्रस फेस है, एकदम इसको तो सिर्फ इसकी माँ ही प्यार कर सकती है। तो वो बोलता है कि मुझे भी लोग बोलते हैं लैमी लैम्ब, यानी कि लंगड़ा लैम्ब, लेकिन मैं उनकी बातों को सीरियस थोड़ी ना लूँगा, दुखी थोड़ी ना हो जाऊँगा उनकी बातों को सुन के। तुम ये सोचो, ऐसे लोगों से तो पहले तो तुम अवॉइड करो, ऐसे लोगों के आसपास रहना अवॉइड करो, लेकिन तुम्हारे पास हाथ पैर हैं, तुम ये मत सोचो कि तुम्हारा फेस कैसा है, तुम्हारे अंदर टैलेंट कैसा है, तुम उस चीज़ पे ध्यान दो। तुम अपने आगे के फ्यूचर के बारे में सोचो, जो हो गया उसको भूल जाओ और उस पर इतना ध्यान मत दो। जब तक तुम खुद से ही प्यार नहीं करोगे तो लोग भी तुमसे प्यार नहीं करेंगे। तो वो बहुत उसे पॉजिटिव करने की कोशिश करता है और वो काफ़ी हद तक पॉजिटिव हो भी जाता है। मीनवाइल जो मिस्टर लैम है वो एक स्टोरी भी बताते हैं उसको और ज़्यादा पॉजिटिव करने के लिए कि देखो एक आदमी ऐसे ही था, उसको लगता था कि आ, मुझे लोग पसंद नहीं है और मैं घर में ही बैठा रहूँगा, बंद करूँगा, बाहर जाऊँगा तो लोग मुझे मार देंगे, ये वो, मेरे साथ कुछ मिस हैपनिंग हो सकती है। तो वो अपने आप को एक कमरे में बंद कर लेता है और जब वो कमरे में बंद करके बैठता है अपने आप को तो ऊपर एक बहुत ही बड़ा सा तस्वीर होती है, फ्रेम होता है, वो उसके सर पे गिरती है और वो वहीं मर जाता है। तो इस स्टोरी से वो उसको बताना चाहते हैं कि देखो तुम ऐसे कर रहे हो ना तो तुम ऐसे अपनी लाइफ को जी नहीं पाओगे, और वो भी इस तरह से अपनी लाइफ को जी ही नहीं पाया। मरना तो हर किसी को है एक ना एक दिन, तो why not make full use of it. तो उसको हम अच्छी तरह से क्यों नहीं यूज़ करते, क्यों नहीं अच्छी तरीके से जीते। तो ये सारी बातों से वो बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमिस्ट हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिविटी से भर जाता है। उसके बाद उसे लेट हो रहा होता है तो वो कहता है मैं अपने घर जा रहा हूँ और मैं वापस ज़रूर आऊँगा। तो वो कहता है मिस्टर लैम्ब कि हाँ, लोग यहाँ पे आते हैं, बातें करते हैं और कहते हैं वापस आएंगे, लेकिन वो कभी वापस नहीं आते, तुम भी जाओ।
तो वो कहता है कि पर मैं ज़रूर आऊँगा। वो अपने घर जाता है, अपनी मदर को ये सारी की सारी स्टोरी बताता है। उसकी मदर कहती है कि ऐसे लोगों के बारे में तुम्हें नहीं पता, ऐसे लोग अपने जाल में फंसा लेते हैं और तुम वहाँ पे कभी नहीं जाओगे। तो वो कहता है कि इस तरह की बातें मुझसे कभी किसी ने नहीं की, मुझे कभी किसी ने इस तरह से पॉजिटिव करने की कोशिश नहीं की, मैं वहाँ ज़रूर जाऊँगा। और उसके बाद नेक्स्ट डे वो फिर वहाँ जाता है। जब वो वहाँ जाता है तो जैसे ही वो वहाँ पहुँचता है सडनली एक बहुत बड़ा धमाका होता है। क्या धमाका होता है कि सीढ़ियों से मिस्टर लैम जो हैं वो गिर चुके होते हैं और वो वहीं पर ऑन द स्पॉट उनकी डेथ हो जाती है। तो जब वो मर जाते हैं तो वहाँ पे लैम्ब पहुँचा, तुरंत ही पहुँचा था और वो बोलता है कि मिस्टर लैम्ब देखिए मैं आया था वापस, बाकी लोग शायद ना भी आते हों बट मैं वापस आया था। तो ये थी पूरी स्टोरी इसकी और आई होप आपको पसंद आई हो। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो मैं आपको बता देती हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ये बन सकता है कि how does Lamb try to remove the baseless fears of Derry, है ना, कि किस तरह से वो उसके फियर्स को, उसके डर को दूर करने की कोशिश करता है, कैसे। ये आपको एक चीज़ बतानी है, आपको समरी समझ आ गई है, आप इसको ब-, अपने वर्ड्स में लिख सकते हैं। इसके why does Mister Lamb always leave his gate always open, तो वो अपना गेट क्यों खुला रखता था? बिकॉज बाहर के लोग भी आ सकें और वो लोनलीनेस से दूर भाग सके। और एक बहुत ही ज़्यादा वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है कि अगर इसकी जो एंडिंग हुई है वो अगर आपको कुछ और एंडिंग बनानी होती तो आप क्या एंडिंग बनाते? तो ये आप इसको भी बताइए। मेरे हिसाब से, मेरी तरफ से जो ब-, इसका अच्छा आंसर होना चाहिए वो यही रहेगा कि एंडिंग ये हो सकती है कि इसमें जो है मिस्टर लैम मरते नहीं है लास्ट में और, अ, बहुत अच्छी फ्रेंडशिप हो जाती है और दोनों आपस में, अ, एप्पल्स तोड़ते हैं, जेली बनाते हैं और काफ़ी ज़्यादा और ज़्यादा ऑप्टिमिस्ट करते हैं मिस्टर लैम डेरी को। तो ये थे कुछ important questions guys. I hope आपको ये स्टोरी और ये चैप्टर समझ आया हो। Thank you guys for watching this video. If you like this video hit the like button, keep sharing and do subscribe our channel. Thank you.